हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच की NCERT की पर्यावरण अध्ययन की किताब AasPass का पाठ आठ machharon ki dawat पढ़ेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले videos के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। इस पार्ट के question answer के वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां पर जाकर क्वेश्चंस के आंसर देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। machharon ki dawat, मलेरिया की जांच। तो मलेरिया की जांच किस तरीके से की जाती है? आज रजत बहुत दिनों के बाद स्कूल आया है। सभी बच्चे उसे घेर कर खड़े हो गए। आरती ने पूछा, अब तुम कैसे हो? रजत ने धीरे से जवाब दिया, ठीक हूँ। जसकीरत घर पर तो खूब खेलते होगे, जसकीरत ने कहा। रजत ने चिढ़कर कहा, बुखार में खेलने का दिल ही नहीं करता, ऊपर से कड़वी दवाई भी खानी पड़ी और खून टेस्ट भी कराना पड़ा। जसकीरत कहती है, खून टेस्ट वह क्यों, बहुत दर्द हुआ होगा? रजत ने कहा, नहीं, जब सुई चुभी तो लगा जैसे चींटी ने काटा हो। दो तीन बूंद खून लेकर टेस्ट करने से पता चला कि मुझे मलेरिया है। नैन्सी ने कहा, मलेरिया तो मच्छर के काटने से होता है। रजत ने कहा, हाँ, पर पता तो खून की जांच से ही चलता है। जसकीरत ने कहा, मेरे घर में तो आजकल बहुत मच्छर हैं, पर मुझे तो मलेरिया नहीं हुआ। नैन्सी ने कहा, अरे भाई, मलेरिया हर मच्छर के काटने से थोड़ी होता है, वह तो बीमारी वाले मच्छर से ही होता है। आरती ने कहा, मुझे तो सारे मच्छर एक ही जैसे लगते हैं। रजत ने कहा, होते तो अलग अलग होंगे। अब आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मलेरिया की पहचान करने के लिए खून की जांच होती है। कांच की स्लाइड पर इस तरीके से खून की कुछ बूंदें लेते हैं। डॉक्टर मरियम स्लाइड को माइक्रोस्कोप यानी कि सूक्ष्मदर्शी से देख रही हैं। यहाँ इस माइक्रोस्कोप से एक चीज़ हजार गुनी बड़ी दिखती है, यानी कि जो बहुत चीज़ छोटी होती है वो बहुत बड़ी दिखाई देती है, इसीलिए खून के अंदर की बारीकियां साफ दिखाई पड़ती हैं। कई माइक्रोस्कोप से तो इससे भी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। नैन्सी ने कहा, क्या उसी जगह से खून लिया था जहां मच्छर ने काटा था? रजत ने कहा, नहीं भाई, मच्छर ने कब और कहाँ काटा यह तो मुझे भी नहीं पता। नैन्सी ने कहा, खून में क्या दिखा होगा, उसमें क्या होगा जिससे मलेरिया का पता चल पाया? तो अब यहाँ पर क्वेश्चन है, पता करिए क्या तुम किसी को जानते हो जिसे कभी मलेरिया हुआ हो? कैसे पता लग पाया था कि उन्हें मलेरिया है? तो आप अपने आसपास या फिर घर में पूछेंगे कि किसी को कभी मलेरिया हुआ है, उन्हें कैसे पता चला यदि उन्हें कभी मलेरिया हुआ है, उन्हें मलेरिया होने पर क्या-क्या तकलीफ हुई। तो मलेरिया होने पर क्या-क्या तकलीफ हुई इसके बारे में पूछेंगे, जैसे कि मलेरिया होने पर क्या होता है, कब कभी से बुखार चढ़ता है, मच्छरों के काटने से और कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं। तो मच्छरों के काटने से और कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं, जैसे कि डेंगू होता है, चिकुनगुनिया होता है और क्या होता है, फाइलेरिया जैसी ये सभी बीमारियां होती हैं। मच्छरों से बचने के लिए कौन से मौसम में मलेरिया ज़्यादा फैलता है और क्यों? तो कौन से मौसम में फैलता है? बरसात के मौसम में। क्यों फैलता है? क्योंकि इस मौसम में क्या होता है, जो पानी होता है वो जगह-जगह इकट्ठा हो जाता है, जिसमें बहुत सारे मच्छर पनपते हैं और जिनके काटने से मलेरिया फैलता है। मच्छरों से बचने के लिए तुम्हारे घर में क्या-क्या उपाय किए जाते हैं, अपने साथियों से भी पता करो कि वे बचाव के लिए क्या करते हैं। तो आप अपने घर में पूछकर लिखेंगे कि मच्छरों से बचने के लिए क्या-क्या उपाय किए जाते हैं और अपने साथियों के साथ भी डिस्कस करेंगे कि मच्छरों से बचाव के लिए वो क्या करते हैं। जैसे कि मच्छरों से बचाव के लिए क्या किया जाता है, मच्छरदानी का प्रयोग करते हैं और क्या करते हैं, जो पानी इकट्ठा होता है आसपास वहाँ पर पानी को भरने नहीं देते हैं, घरों में तथा आसपास की जगह में दवाई का छिड़काव करते हैं, कूलर या फिर टंकियां जो होती हैं उन्हें अच्छे से साफ करते हैं नियमित रूप से। आप इस तरीके से इन क्वेश्चंस के आंसर लिखेंगे। तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर के लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां पर जाकर इन क्वेश्चंस के आंसर देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे, ये है क्लिनिकल विकृति रिपोर्ट, केंद्रीय सरकार स्वास्थ्य योजना के तहत इसे किया गया है। यहाँ पर खून की जांच की रिपोर्ट दी गई है। इसमें किन शब्दों से पता चल रहा है कि मरीज को मलेरिया है, तो आप देख सकते हैं किन बातों से पता चल रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि नाम रजत, जिसकी आयु 11 वर्ष है, रोग की पहचान की गई है fever with chills and rigors, it means ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार आया है। तो इसमें क्या पाया गया, malarial parasite found in blood sample, it means खून में मलेरिया के जीवाणु पाए गए। तो इससे क्या पता चला है कि इस व्यक्ति को, जो रजत नाम का व्यक्ति है, उसे क्या है, मलेरिया है। मलेरिया की दवाई क्या है? मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। किस पेड़ से? सिनकोना पेड़ से। पहले तो लोग छाल को उबालकर और छानकर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। एनीमिया क्या है? आरती कहती है खून टेस्ट तो मेरा भी हुआ था, सिरिंज इट मीन्स इंजेक्शन भरकर खून लिया था, जांच में तो अनीमिया निकला। अब रजत कहता है कि वह क्या होता है। आरती कहती है डॉक्टर ने कहा कि खून में हीमोग्लोबिन या आयरन की कमी है, डॉक्टर ने ताकत की दवाई दी, गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां जरूर खाने के लिए कहा। यह भी बताया कि इनमें आयरन यानी कि लोहा होता है। अब नैन्सी कहती है कहीं उन्होंने मजाक तो नहीं किया, भाई खून में लोहा कैसे होगा। जसकीरत कहती है कल अखबार में इस बारे में आया था। रजत कहता है हंसते हुए, तो फिर तुमने लोहा खाया? आरती कहती है ओहो, यह कोई चाबी वाला लोहा थोड़ी होता होगा, पता नहीं कैसा होता होगा। जब मैंने खूब सब्जियां खाई तो मेरा हीमोग्लोबिन बढ़ गया।
अब यहाँ पर हम जानेंगे दिल्ली के स्कूलों में अनीमिया के कारण परेशानी। 17 नवंबर 2007 दिल्ली की रिपोर्ट है ये। नगर निगम के बहुत से स्कूलों में हजारों बच्चे अनीमिया का शिकार हैं। इससे बच्चों की शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर असर होता है। इस कारण बच्चे ठीक से बढ़ नहीं पाते हैं और उनमें फुर्ती भी कम होती है। जो कुछ पढ़ाया जाता है उसे समझने में भी परेशानी होती है। आजकल इन स्कूलों में बच्चों के हेल्थ कार्ड बन रहे हैं और उनकी जांच भी चल रही है। एनीमिक बच्चों को आयरन इट मीन्स लोहे की दवाई दी जा रही है, यानी कि आयरन की दवाई दी जा रही है। अब बताओ, यहाँ पर ये रिपोर्ट दिया गया है, ये रिपोर्ट है, यहाँ भी आरती की है और यहाँ भी आरती की है। आरती की रिपोर्ट के हिसाब से हीमोग्लोबिन कम से कम कितना होना चाहिए था? तो आरती की रिपोर्ट में हीमोग्लोबिन कितना है? 8 ग्राम पर डेसीलीटर। और जो सेकंड है इसमें कितना है? 10.5 ग्राम डेसीलीटर। जबकि रिपोर्ट के हिसाब से हीमोग्लोबिन कम से कम कितना होना चाहिए? 12 से 16 ग्राम डेसीलीटर। आरती का हीमोग्लोबिन कितने दिनों में बढ़ पाया? तो यहाँ पर आरती का जो हीमोग्लोबिन है कितने दिन में बढ़ा है? तो यहाँ पर देखेंगे कब हुआ था, ये हुआ था बीस छः दो हज़ार सात में और ये हुआ है पंद्रह नौ दो हज़ार सात। तो यहाँ पर कितना टाइम लगा है? 3 महीने। इट मीन्स आरती का जो हीमोग्लोबिन है वो 3 महीने में बढ़ पाया है। कितना? 8 ग्राम पर डेसीलीटर से 10.5 ग्राम पर डेसीलीटर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखबार की रिपोर्ट में अनीमिया से होने वाली परेशानी के बारे में क्या लिखा है? तो अखबार की रिपोर्ट में एनीमिया से होने वाली परेशानी के बारे में क्या लिखा है? तो अखबार की रिपोर्ट में लिखा है कि अनीमिया के जो बच्चे होते हैं, जो अनीमिया से ग्रसित बच्चे होते हैं, उनमें शारीरिक और दिमागी कमजोरी होती है। ये बच्चे जो है इनकी ठीक से जो है ग्रोथ नहीं हो पाती, ये बढ़ते नहीं हैं और इनमें फुर्ती भी कम होती है। इन बच्चों को जो भी कुछ पढ़ाया जाता है वे उसे बहुत ही मुश्किल से समझते हैं या फिर उन्हें बहुत मुश्किल से याद रह पाता है। इन बच्चों को पौष्टिक आहार देने की ज़रूरत है जो कि आयरन से युक्त हो। नेक्स्ट है, क्या तुम्हें या तुम्हारे घर में किसी को खून टेस्ट की ज़रूरत पड़ी है, कब और क्यों? तो आप इसे अपने घर में पूछेंगे कि कभी किसी ने खून टेस्ट कराया है, क्यों कराया है, और उनसे पूछकर लिखेंगे। खून टेस्ट से क्या पता चला था, तो आप उनसे पूछकर लिखेंगे, जैसे कि रजत के खून टेस्ट से उसे मलेरिया के होने का पता चला था, तो आप भी अपने घर पर पूछकर लिखेंगे कि उन्होंने जब खून टेस्ट कराया तो उन्हें किस बीमारी के बारे में पता चला। क्या तुम्हारे स्कूल में कभी हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य जांच हुई है, डॉक्टर ने तुम्हें क्या बताया? तो यदि आपके स्कूल में हेल्थ जांच हुई है तो आप उसके बारे में लिखेंगे जो भी डॉक्टर ने आपको बताया है।
अब यहाँ पर है पता करो किसी डॉक्टर से या फिर अपने बड़ों से कि खाने की किन चीज़ों में लोहा होता है। तो आप अपने घर के बड़ों से या फिर डॉक्टर से पूछेंगे कि किन खाने की चीज़ों में लोहा होता है। तो लोहा किन चीज़ों में होता है? जो हरी पत्तेदार सब्जियाँ होती हैं, सेब, अमरूद, जो सूखे मेवे होते हैं, गुड़, अनार, दाल, ये सभी चीज़ें जो हैं इनमें लोहा अधिक मात्रा में पाया जाता है। मच्छर के बच्चे, जसकीरत कहती है मलेरिया के बारे में एक पोस्टर तो हमारी क्लास के बाहर ही लगा है। सभी झटपट पोस्टर देखने पहुंच गए। तो आप देखेंगे ये पोस्टर है कि आप मच्छरों को दावत दे रहे हैं, सावधान, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया हो सकता है। किससे? मच्छरों से। आसपास पानी जमा ना होने दें, गड्ढों को भर दें। पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ रखें, हर हफ्ते सुखाएं। तालाबों में मछलियां छोड़ें ताकि वे मच्छर के लार्वे को खा लें। मच्छरदानी का इस्तेमाल करें। जमा हुए पानी में मिट्टी का तेल छिड़कें। तो ये सभी जो सावधानियां हैं किस लिए हैं? मच्छरों से बचने के लिए, ताकि मच्छर पनप ना सकें। अब रजत कहता है देखो इस पोस्टर में लार्वे के बारे में क्या लिखा है, वे क्या होते हैं। नैन्सी कहती है मच्छरों के छोटे बच्चे, ये दिखने में मच्छर जैसे बिल्कुल नहीं होते। आरती कहती है तुमने कहाँ देखे? नैन्सी कहती है हमारे घर के पीछे रखे पुराने घड़े में बहुत दिनों से पानी भरा पड़ा था, उसमें पतले पतले छोटे भूरे से रंग के कीड़े तैरते देखकर मैं हैरान रह गई। मम्मी ने बताया कि मच्छर पानी में अंडे देते हैं, उन्हीं से ये निकले हैं, इन्हें लार्वे कहते हैं। रजत कहता है फिर तुमने क्या किया? नैन्सी ने कहा पापा ने फौरन ही घड़े का पानी फेंक दिया और घड़ा साफ करके सुखाकर उल्टा रख दिया। अब जसकीरत कहती है मुझे साजी आंटी ने बताया था कि मक्खियों से भी बीमारी होती है, पेट की बीमारी। रजत कहता है मक्खी तो काटती नहीं है, वह कैसे बीमारी फैलाती होगी? तो अब बताइए क्या तुमने ऐसा पोस्टर कहीं लगा हुआ देखा है? तो यदि आपने लगा हुआ देखा है ऐसा पोस्टर तो आप उसके बारे में लिखेंगे। ये पोस्टर कौन लगाता होगा? अखबार में इस तरह के पोस्टर कौन देता होगा? तो अखबार में इस तरीके के पोस्टर कौन देता होगा? तो जो स्वास्थ्य विभाग होता है वो इस तरीके के पोस्टर जो है लगाता है, उनके द्वारा इस तरीके के पोस्टर लगवाए जाते हैं और उन्हीं के द्वारा अखबार में इस तरीके के विज्ञापन छपवाए जाते हैं। इसमें किन बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की गई है? तो इसमें किन किन बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की गई है? इस पोस्टर में ये बताया गया है कि हमें अपने घर जो भी आसपास की जगह है उन जगहों पर हमें पानी को जमा नहीं होने देना चाहिए। हमें अपने जो पानी के बर्तन होते हैं, टंकी होती है, कूलर, इन सभी को नियमित रूप से साफ करना चाहिए। जहाँ पर भी जिस गड्ढे में भी पानी भरा हुआ है वहाँ पर मिट्टी का तेल डालना चाहिए। मच्छरों से बचने के लिए मच्छरदानी का प्रयोग करना चाहिए। तालाबों में जो जीवित मछलियाँ होती हैं वे लार्वे को खा लेती हैं, इसलिए तालाब में मछलियाँ डालनी चाहिए। अब क्वेश्चन है तुम्हें क्या लगता है कि इसमें टंकी, कूलर तथा गड्ढों के चित्र क्यों दिखाए गए हैं? वो इसलिए दिखाए गए हैं ताकि आप जो है टंकी, कूलर इन्हें नियमित रूप से साफ कर सकें और गड्ढे जिनमें पानी भरा हुआ होता है उनमें मिट्टी का तेल डालें और इन सावधानियों को अपनाएं। सोचो और पता करो। सोचो पानी में मछलियां डालने के लिए क्यों कहा गया होगा, ये मछलियां क्या-क्या खाती होंगी, तो क्यों कहा गया होगा? क्योंकि मछलियां कीड़े मकोड़े और जो भी मच्छर के अंडे होते हैं उन्हें खा लेती हैं, जिससे मच्छर कम पैदा होते हैं और इसी कारण से तालाबों में मछलियों को डालने के लिए कहा गया होगा। पानी में तेल का छिड़काव करने को क्यों कहा गया होगा? तो क्यों कहा गया होगा? पानी में तेल छिड़कने से तेल पानी की सतह पर तैरता रहता है, जिससे मच्छर या फिर लार्वा सांस नहीं ले पाते और वे मर जाते हैं। अब पता करो मक्खी से कौन-कौन सी बीमारियां फैलती हैं और कैसे। तो मक्खियों से कौन-कौन सी बीमारियां फैलती हैं? तो मक्खियों से जैसे कि हैजा, पेचिश, टाइफाइड आदि ये सभी बीमारियां जो हैं मक्खियों से फैलती हैं। और किस तरीके से? ये मक्खियां जो है अधिकतर गंदी जगह पर बैठती हैं, जिससे जो गंदगी होती है, जो कीटाणु होते हैं, उनके पंखों पर चिपक जाते हैं और जब भी ये मक्खियां खाने पीने की चीज़ों पर बैठती हैं तो वहाँ पर उन कीटाणुओं को छोड़ देती हैं, जिससे वे भोज्य पदार्थों में चिपक जाते हैं और जिसे खाकर हम बीमार हो जाते हैं। खोज खबर, कक्षा के सभी बच्चे दो या तीन समूह में बढ़ जाएं। समूह को आपस में यह तय कर लेना होगा कि स्कूल और आसपास के इलाके में कौन सी जगह का निरीक्षण कौन करेगा। स्कूल में या स्कूल के आसपास इन जगहों को देखो, क्या इन जगहों पर कहीं पानी इकट्ठा है, नालियां बंद हैं? अगर हाँ तो सही का निशान लगाओ। तो यहाँ पर जो है जैसे कि गमले, कूलर, टंकी, स्कूल का मैदान, गड्ढे, नालियाँ या कोई और जगह। तो यदि इन जगहों पर नालियाँ बंद हैं या पानी इकट्ठा है तो आप जो है यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे, अन्यथा नहीं लगाएंगे। यहाँ कितने दिनों से पानी इकट्ठा है तो आप यहाँ देखेंगे, अपने आसपास के लोगों से पूछेंगे, निरीक्षण करेंगे कि कितने दिन से पानी भरा हुआ है, इन जगहों पर पानी इकट्ठा होने से क्या-क्या परेशानियां हो रही हैं, इन जगहों की सफाई की जिम्मेदारी किसकी है, तो किसकी जिम्मेदारी होती है? स्कूल के प्रधानाचार्य होते हैं, उनकी जिम्मेदारी होती है तथा स्कूल के आसपास की सफाई की जिम्मेदारी नगर निगम के लोगों की होती है और स्वास्थ्य विभाग की होती है। पानी में क्या-क्या नजर आ रहा है, तो आप देखेंगे जो पानी भरा हुआ है उसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है। तो पानी में क्या होता है, अधिकतर फफूंदी दिखाई देती है, मच्छर दिखाई देते हैं, मच्छर के अंडे, कीड़े मकोड़े, ये सभी जो है इस तरीके से पानी भरी हुई जगह पर पनपते हैं। इन गड्ढों और नालियों की मरम्मत करवाने की जिम्मेदारी किसकी है, तो इन सभी की जो है मरम्मत कराने की जिम्मेदारी किसकी होती है, जैसे कि दिल्ली में दिल्ली नगर निगम की होगी, नगर पालिका की होगी। क्या इनमें से किसी जगह पर इकट्ठे हुए पानी में लार्वे भी दिखे, यदि आपको दिखाई दिए हैं तो आप यहाँ पर लिखेंगे।
अब आपको पोस्टर बनाना है, जिम्मेदारी याद दिलाओ। पोस्टर बनाओ, जिम्मेदारी याद दिलाओ। अपने समूह में कूलर, टंकी, नालियों जैसी जगह जहां पानी इकट्ठा होता है, साफ रखने के लिए पोस्टर बनाएंगे आप। स्कूल और घर के आसपास ये पोस्टर लगाएंगे। पता करो तुम्हारे स्कूल के आसपास की सफाई करवाने की जिम्मेदारी किसकी है, यह भी पता करो कि चिट्ठी किसके नाम लिखनी है, यह कौन से दफ्तर में जाएगी। अपनी कक्षा की तरफ से उन्हें अपने इलाके की सफाई के बारे में जानकारी देते हुए आप एक पत्र लिखेंगे। अब यहाँ पर है ये सर्वे रिपोर्ट। कुछ और बच्चों ने भी सर्वे किया, उनकी रिपोर्ट के कुछ अंश यहाँ दिए गए हैं, आओ इन्हें पढ़ें। तो ये है समूह वन के बच्चों की रिपोर्ट। हमारे स्कूल में नल के पास कुछ हरा हरा सा था जिसे काई कहते हैं। वहाँ फिसलन भी ज़्यादा थी, बारिश में तो यह काई बहुत बढ़ जाती है। हमें तो लगता है ये पानी में उगने वाले छोटे छोटे पौधे हैं। समूह टू की रिपोर्ट है ये। स्कूल के पास का तालाब छोटे छोटे पौधों से भरा पड़ा है, देखने पर पानी तो नजर ही नहीं आता। एक आंटी ने बताया कि ये पौधे तो अपने आप ही उग गए हैं। तालाब के आसपास गड्ढों में भी पानी जमा है, इनमें हमने लार्वे भी देखे। आसपास लगे पौधों को छूने पर बहुत सारे मच्छर जो छुपे बैठे थे उड़ गए। जसकीरत को लगता है कि यह गंदा तालाब पास में है, इसीलिए उसके घर में इतने मच्छर हैं। अब बताओ, अगर तुम्हारे घर या स्कूल के आसपास तालाब या नदी हो तो उसे देखने जाओ। क्या पानी में या उसके आसपास हरी हरी काई दिखाई दे रही है? तो आप यदि आपके आसपास में या फिर स्कूल के आसपास में कोई तालाब है या फिर नदी है तो आप उसे देखने जाएंगे कि वहाँ पर हरी हरी काई दिखाई दे रही है या नहीं। तुमने काई और किन किन जगहों पर देखी है तो उन जगहों का नाम लिखेंगे। क्या किनारे पर या पानी में कुछ पौधे दिख रहे हैं, उनके नाम पता करो। तो जो भी पेड़ पौधे आपको दिखाई देते हैं तो आप उनका नाम पूछेंगे अपने बड़ों से, उनके चित्र अपनी कॉपी में बनाएंगे। इन्हें लगाया गया है या फिर वे अपने आप ही उग गए हैं। पानी में और क्या क्या दिख रहा है तो आप इस सब की सूची बनाएंगे। मच्छर के पेट की कहानी वैज्ञानिक की जुबानी। यह मज़ेदार किस्सा आज से लगभग सौ साल पहले का है। एक वैज्ञानिक ने यह पता लगाया कि मलेरिया मच्छर से फैलता है। चलो उनसे ही सुनते हैं कि वे इस बारे में क्या कहते हैं। मेरे पिता भारतीय थल सेना में जनरल थे। मैंने डॉक्टरी की पढ़ाई की, लेकिन मेरी दिलचस्पी कहानियाँ पढ़ने, कविता लिखने, संगीत और ड्रामे में थी। खाली समय में मैं यही सब किया करता था। किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम? रोनाल्ड रॉस के। उस समय मलेरिया से बहुत जाने जाती थी, यानी कि जो मलेरिया की बीमारी थी वो बहुत फैलती थी। यह बीमारी ज़्यादा बारिश और दलदल वाले इलाकों में पाई जाती थी। कुछ लोगों का सोचना था कि गंदगी में कुछ जहरीली गैसें होती होंगी जिससे यह बीमारी फैलती है। एक डॉक्टर ने मलेरिया के मरीज के खून में माइक्रोस्कोप से बहुत छोटे छोटे बारीक जीवाणु देखे थे, लेकिन यह समझ में नहीं आ रहा था कि ये जीवाणु खून में कैसे पहुंचते होंगे।
मेरे विज्ञान के गुरु ने अंदाज़ा लगाया और कहा, मुझे लगता है कि शायद मलेरिया मच्छर से फैलता है। इसकी जांच करने के लिए मैं दिन रात मच्छरों के पीछे ही पड़ गया। हम एक एक मच्छर के पीछे बोतल लेकर दौड़ते, फिर मलेरिया के मरीजों को मच्छरदानी में बिठाकर उन मच्छरों को दावत देते। एक मच्छर को अपना खून चुसाने के लिए मरीज को एक आना मिलता। मुझे सिकंदराबाद के अस्पताल के वे दिन हमेशा याद रहेंगे। मच्छर को काटकर खोलना और उसके पेट के अंदर ताक झांक। एक बार मैं भी मलेरिया का शिकार हो गया। माइक्रोस्कोप पर झुककर बारीकियां देखते देखते शाम तक आंखें जैसे धुंधला सी जाती थी, गर्दन अकड़ जाती थी। इतनी गर्मी थी फिर भी पंखा नहीं झल सकते थे क्योंकि हवा से मच्छर उड़ जाते। माइक्रोस्कोप में यह सब करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं लगा। एक दिन किस्मत मेहरबान हो गई। हमने कुछ मच्छर पकड़े जो देखने में थोड़े अलग थे। इनका रंग भूरा था और पंख छींटेदार थे। उनमें से एक मच्छरी के पेट में देखते देखते कुछ काला काला सा दिखा। गौर करने पर पता चला कि वे छोटे छोटे जीवाणु बिल्कुल वैसे ही थे जैसे हमने मलेरिया के मरीजों के खून में देखे थे। उसी से हमें यह सबूत मिल पाया कि मच्छर से ही मलेरिया फैलता है। रोनाल्ड रॉस को दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में बड़ा पुरस्कार मिला, नोबेल पुरस्कार 1905 में। मरते हुए भी वे कह रहे थे, कुछ ढूंढ लूँगा, नया ढूंढ लूँगा। तो हमने किसके बारे में जाना? रोनाल्ड रॉस के बारे में, जिसने पता लगाया कि मलेरिया किससे होता है, मच्छर के काटने से। हम क्या समझे? अपने घर में, स्कूल में और आसपास मच्छर ना हो उसके लिए तुम्हारी क्या जिम्मेदारी है, उसके लिए तुम क्या क्या करोगे, कैसे पता कर सकते हैं कि किसी को मलेरिया तो नहीं, तो किस तरीके से? तो हम खून की जांच के द्वारा पता कर सकते हैं कि किसी को मलेरिया तो नहीं है, या फिर उसके लक्षण से हमें पता चल सकता है। अपने घर के आसपास, स्कूल के आसपास मच्छर ना हो उसके लिए क्या करना चाहिए? जो गड्ढों में पानी भरा हुआ होता है वहाँ पर पानी ना भरने दें। अपने आसपास गड्ढों में भरे हुए पानी में मिट्टी का तेल डालें। जो बर्तन हैं, सामान हैं, उनमें पानी ना भरने दें। मच्छरदानी का प्रयोग करें। तो इन सभी से जो है मच्छर से बचा जा सकता है। आई होप आपको ये पार्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस पार्ट के question answer के वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां पर जाकर क्वेश्चंस के आंसर देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए पार्ट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.